धम में धम है धम धमदार है बहुत बल साली है बिलकुल भी कमजोर नहीं है चाए भारत में है या नहीं है या भारत में बढ़ रहा है या नहीं चाए दुनिया में इसका कोई भी स्टेटस है मगर धम बहुत धमदार है इसमें कोई शक नहीं है मैं जो ये वीडियो बनाता हूँ धम की ये मेरा शौक है मुझे अच्छा लगता है वीडियो बनाना और धम के बारे में जानना ये मेरी कोई मजबूरी भी नहीं है और मेरा कोई पेशा भी नहीं है मैं अपना समय इसमें देता हूँ क्योंकि मुझे अच्छा लगता है धम के बारे में जानकारी लोगों तक पहुंचाने में मुझे संतुष्टी मिलती है मैं धम का ब्यापार करने जैसा महापाप नही कर सकता क्योंकि मैं धम को जानता हूं धम में ब्यापार करने की बिलकुल भी इजाजत नहीं है इसलिए क्योंकि धम पीडियों से बिना ब्यापार के ही आगे बड़ा है जब भी लोगों ने इसको ब्यापार में बदलने की कोशिस की है धम ने उनको जड़ से खतम कर दिया उ की सुक्षान्ती खतम हो गई ये धम का प्राकर्टिक नियम है और धम की ये विसेश्था बहुत अपने आप में उत्तम है इसलिए मैं जब कभी किसी पानी ग्रह संस्कार में जाता हूँ पानी ग्रह का मतलब है एक हाथ को दूसरे के द्वारा ग्रहन करने का संसकार जिसको वेवा संसकार भी बोलते हैं तो मैं वहाँ अमूमन तो जाता नहीं मगर अगर कहीं मजबूरी ऐसा हो के कोई नहीं जा रहा है तो मैं चला जाता हूँ तो वहाँ पानी ग्रह संसकार में मेरे नहीं आ जाए इसलिए मैंने इसका नियम बना हुआ है नहीं असा न हो कि लोग मुझे आओ भगत में कुछ देने लगें और मुझे उसका लालस पड़ जाए और फिर मैं धम्मो को छोड़के शादी कराने का बिजनिस करना सुरू करता हूँ इसलिए मैं अपनी जेव से उनको 100 रुपे का नियम बना के देता हूँ अमूम मनतों मैं जाता नहीं यूटूब चैनल पर साथ परसेंट जो लोग देखते हैं जो सबस्काइब करते हैं वो लगबग वो लोग हैं जो पूरी दुनिया में हैं और जिनको बुद्ध धरम के वारे में जानका ही लेना का बड़ा शौक है उनका कोई कास से या मज़व से कोई लेना दरा नहीं है 40% के करीब वो लोग हैं जो अपने आपको टेडिशनल या परंपरागत बुद्धिष्ट के रूप में स्थावित करते हैं या जो खासों से बावासाव अमबेट करने जो बुद्धिष्ट लोग को बताया वो लोगों की संख्या 40% है कुछ बिदेशी भी अब देखने लगे हैं जैसे नेपाल से थाइलेंड से इंगलेंड से अमरीका से कुछ लोगों की सबस्क्रिप्स आने लगी है ज़्यादा लोग नहीं आते ज़्यादा की आवश्कता भी नहीं है क्योंकि आज कल के दिनों में लगबग साले 4000 के करीब सबस्क्रिप्सन है और साले 4000 में लगबग 35-40% लोग रोज देखते हैं यानि कि 17-1800 लोग रोज देखते हैं किसी भी चैनल की सफलता के लिए ये बड़ी बात है कि उसके सबस्क्रिप्सन बेसा कम हो मगर उसके वीवर यानि उसको रोज देखने वाले लोग ज़ादा हूँ और उस पे भी जो कमेंट आते हैं वो और भी बड़ी बात है क्योंकि लोग जिग्यासा से देखते हैं तो उनके अंदर एक जिग्यासा आती है तो अपने प्रसंद पूछते हैं प्रसंद जादा आने लगे हैं जितने कवर हो जाते हैं मैं कर देता हूँ बाकी पैंडिंग पड़े हुए हैं क्योंकि एक एक प्रसंद की सही जानकाई देने के लिए बहुत जादा पढ़ना पढ़ता है मैं कोई पैदायसी पढ़ा लिखा तो हूँ नहीं जतना पढ़ लेता हूँ जतना समझ लेता हूँ ओतना मैं आपको बता देता हूँ और भी लोगों ने वीडियो बनानी शुरू की हैं बाकी सब जो सीख रहे हैं और देख रहे हैं वो भी वीडियो बनाएं इससे जानकारी लेने और देने में आसानी होगी मेरा काम भी हरका होगा और बागी लोगों को भी जानकारियां बढ़ेंगी यह और भी ज़्यादा धम के लिए और उनके खुद के लिए और मेरे लिए भी अच्छा रहेगा ऐसा मेरा अनुरोध है यह चैनल या कहें तो मैं कभी पैसे नहीं लोगा क्योंकि पैसे ज़्यादा खर्च नहीं होते इंटरनेट मेरे मोबाइल में होता ही है जो मैं रखता ही हूँ आज कल जरूरत है सभी की जैसे रोटी खाते है वैसे इंटरनेट हुचाए मोबाइल से रिकॉर्डिंग बढ़िया हो जाती है इसलिए कहीं कोई खर्चा होना है भी नहीं समय मेरे पास होता है अध्यन में कर लेता हूँ और इसके अलावा जो धम है उसकी तो कोई कीमत है नहीं कोई धम की कीमत क्या लेगा और क्या देगा यह तो अमूल है यह तो अपवारे प्राकर तिखया यह तो प्रकती में है भगवान बुद्ध ने दिया हम उनके आभारी है इसलिए धम तो अनमूल है तो इसलिए इस चैनल को कभी भी पैसे की आवशक्ता पड़ेगी नहीं कुछ लोग जो मानसिक रूप से बंदे हुए होते हैं वो बारवार मुझे फोन करके या मैसेज करके ऐसा कहते हैं कि आप इतना बढ़िया धम बताते हैं इतने सल सब्दों में धम बताते हैं अगर आप ये कपले का रंग थोड़ा सा बदल लें या तो सफेद रख लें या भगवा रख लें या कोई चादा लपेट लें या कोई तलक लगा लें या कोई धागा लपेट लें सफेद रंग का हाथ के अंदर या कहीं प्रग्या का कोई चन बना लें माथे के उपर या कोई कपला सर पर रख लें या अपने बैठने का आसन बहुत बढ़िया बना लें या अपने आसपास कोई मूर्टी, कोई कुजा की सामिक्री रख लें या कोई फोटो रख लें या कहीं चण में बंदना करता हुआ कुछ ऐसा इसारा कर लें या आते जाते कुछ चण मंदना करें तो आपकी वीडियोज का ज़्यादा असर होगा लोग आपकी वीडियोज को बहुत ज़्यादा देखेंगे बड़ा असर पड़ता है इन बातों दरसल बात तो वो सही कहते हैं क्योंकि अगर आपने दुकान चलानी है तो मार्केटिंग तो करनी पड़ेगी क्योंकि अगर आपकी दुकान के अंदर चमक दमक बढ़िया होगी आपकी दुकान के अंदर अगर सेल्स मैन की बजाय सेल्स गर्ल्स होगी और वो भी मीठी मीठी आवाज में बोलने वाली कम कपड़ों में आपकी दुबा दुकान के अंदर अगर बहुत right लाighting होगी और आपका product अगर अच्छे अच्छे जगे packing होगा उनके डिप्बे की जो डिप्बा है उनका उसकी चमक बहुत बढ़िया होगी और बताने का तरीका बहुत बढ़िया होगा और उसके बहुत जयART विग्य दुवारा आएगा या नहीं आएगा या दुवारा आपको और ज्यादा फिर दुकान की चमक दमक बढ़ानी पड़ेगी ताकि लोग फिचे चले आएं। तो वो भगवान बुद्गे और बिकुर संके सपोडर होंगे तो उससे वो राजा को चिलेंज कर सकते हैं या सत्ता पे कापज हो सकते हैं या लोगों को अपना मनमणी से घुमा सकते हैं या दंगे करा सकते हैं या फसाद करा सकते हैं या वोट करके जीश सकते हैं ऐसा कभी बगवान बुद्ध के, तो कि अगर कोई बुद्ध ऐसा सोचेगा भी, तो वो फिर बुद्ध नहीं होगा, कोई संत अगर ऐसा सोचेगा, तो संत नहीं होगा, कोई सजन अगर ऐसा सोचेगा, तो वो सजन नहीं होगा, दुर्जन नहीं होगा, तो बगवान बुद्ध ने कहा कि किसी को ये कहना है कि आप बुद्ध की फिलोस्पी को सीख लो या आ जाओ या मेरे मत में आओ या मेरे मजह में आओ या मेरे संग में आओ इतना जरूर वो कहते थे कि अगर कोई जग्यास हुए है कोई जानकार है तो एही पस्सिकों का मतलब है कि आओ और इसको अनुभव करो इसको चेक करो इसको देखो इसको चखो इतना जरूर कहते थे कि एक वार इसको आजमाईश कर लीजिए आके देख लीजिए आजमाईश फिर चले जाते थे, फिर आते थे, फिर चले जाते थे, जस्ता आते थे, ग्रस्च चले जाते थे, छूट है, क्योंकि धम जबल जर्ट या जबल जस्ती से या मार पटाई से कभी कोई भी किसी का धम परिवर्टित या उसका सोच या उसकी फिलोस्पी को चेंज नहीं करा सकत अगर फिलोस्पी में दम होगा अगर उस बात में दम होगा और वो बात सच होगी और वो बात पूरी दुनिया के लिए सची होगी और एक सी होगी सारे मनुस्य के लिए बढ़िया होगी तो दुनिया का कोई मनुस्य उसका विरोध नहीं कर सकता यही बात बुद्ध की फिलोस्पी में और जो प्राकर्टिक नियम बुद्ध ने बताय धम यही बात है क्योंकि उसमें उन्होंने मनुष्ट के कल्यान के लिए जो रासता वोग देखा कि मन कैसे काम करता है मन कैसे दुखों से मुक्त होता है और मन से कैसे खुशी उत्पन होती है और कैसे मन उसे खुश रहना सूख कर देता है और खुश तो सभी देना चाहते हैं एक व्यक्ति जो पूरी दुनिया का डॉन है और पूरी दुनिया का माफिया है और पूरी गॉड़ फादर है वो भी ये चाहता है कि उसका पुत्र गॉड़ फादर ना बने उसका जो पुत्र है वो डॉन ना बने उसका पुत्र किमनल ना बने और उसके बेटी की या उसके जो शादी हो वो किसी सजन परिवार में हो सुख और शान्ती वाले परिवार में हो चोर भी ये चाहता है कि जो चोर है उससे उसका कोई रिलिशन दार है वो दिन में उससे मिलना पसंद भी नहीं करता बेसक रात को वो सब एक हो जाते है कونकि वो भी नहीं केलवाना चाहता है कि वो चोर है गलत काम है मन को दुख देता है आशान्ती पढ़ा करता है भाजा बोले तो बुद्ध ने इन बातों को समझा इनको इनल्बब किया इनको देखा लोगों को बताया तो दुनिया के सारे मनुस्य के लिए ये बात है एक सिंगल आदमी आपको पूरी दुनिया में नहीं मिलेगा जो ये कह देगा कि बुद्ध तेरी फिलोसफी यहां गलत है ये मनुस्य मनुस्य में भेद पैदा करती है ये मनुस्य के लिए सुख सांती के लिए नहीं है, ये मनुस्य को दुख देती है एक भी मनुस्य पूरी लाइफ में जब से उद्ध ने अपनी फिलोस्पी बताई है एक सिंगल आदमी का स्टेटमेंट नहीं मिलेगा आपको एक लाइन पूरी दुनिया में नहीं मिलेगी इसलिए धम बहुत दमदार है इसलिए धम के अगेंस्ट में जो बोलता है वो खुद ही खतम हो जाता है धम को कुछ करने की जोतने है क्योंकि धम का काम खतम करना है भी नहीं धम का काम लोगों को सुख शांती और बचाने का और जीवन देने का है इसलिए दुनिया में जब कभी बहुत ज़्यादा जगड़े हो जाते हैं जब बहुत ज़्यादा वैपना जाते हैं जब मारा मारी बहुत होती है, जब वैपार के लिए जगड़े होते हैं, कतल होते हैं, और हत्यार चलते हैं, बंब चलते हैं, या महा मारी आती है, उसके बाद लोग फिर बुद्ध के इस फिलोस्पी को ढूनते हैं, चाहें बेसक बुद्ध के नाम से ढूने या ना ढूने, मगर वो शांती ढूंटे हैं, सुक ढूंटे हैं और सुक और सांती की जो तरीका है उसको ढूंटे है पूरी दुनिया में बुद्ध बहुत दमदार तरीके से अपनी फिलोस्पी को इंटर्डूस किये है और सारी दुनिया में वो जो फिलोस्पी है वो चलती है अब तो UK और अमरीका और उस्टेलिया, यूरोप, कनाड़ा, सबी जगे ये फिलोस्पी बहुत तेज़े फैलती जा रही है लोगों को समझ में आता जा रहा है क्योंकि ये सारी भासों में है और ये बहुत सिंपल है एक आम आदमी भी इसको बता सकता है, एक आम आदमी भी घ्रन कर सकता है, इसमें आडंबर की आवशकता नहीं है इसमें कपड़े पहनने की, रंग बरंगे कपड़े पहनने की, या कोई चिन लेना, या कोई मूर्ती लेना, या कोई पूजा पाट करना, या मौंबती जलाना, या अगरवती जलाना, या धूबती जलाना, या कहीं किसी का गुलाव होना, या सलेव होना, या किसी को गुरू बनाना ऐसी कोई भी चीज़ इसके अंदर नहीं है इसमें सिंगल सब्द भी कहीं गौट का नहीं आता मनुस्य से आरहम होती है और मनुस्य पे खत्म हो जाती है इसलिए जैसे कपड़े पैनके चाहे मेरे पास चस्मा है या टोपी है या बाल बड़े है या छोटे है चाहे मैं नहाया या नहीं नहाया या धोया या नहीं धोया सकल काली आती है तो ठीक बात से मतलग है क्योंकि नारियल के छिलके में कुछ नहीं रखा नारियल का छिलका फैंक दीजियो तार के सार में जाईए मेरी सकल सूरत कैसी है, मैंने कपला कैसा पेना है मैं बता जो रहा हूँ, वो किस भासा में बता रहा हूँ इस से फरक नी पड़ता, जो मैं बता रहा हूँ वो सच है या नहीं है, उसको अनुभ़ पे आप देखिए नारियल का पानी पीजिये क्योंकि पानी सारी नारियलों में एकसा होता है उसका अस्वाद एकसा होता है 2003 तक मैं बुद्ध का अंदभक था और पूरा आडंबर पे चलता था, क्योंकि मुझे किसी ने बताया नहीं, किसी ने दिखाया नहीं और मेरे पास कोई रासा था भी नहीं, जितना मुझे बच्छमन से मिला उतना मैंने देखा, तो मैं भी बड़ी धूब बत्ती और मौम बत्ती और अगरवत्ती जला के और बुद्धंग सर्णंग गच्छामी और बुद्धंग सर्णंग गच्छामी क्या करता था, मुझे कभी किसने नहीं बताया कि बुद्धंग सर्णंग गच्छामी का क्या मतलब होता है, क्या नही पानाती पाता वेर मणी खूब रटा मैंने खूब जाना बच्पन से जैसे जैसे सामने वाले ने बोला मैंने वैसे वैसे पीछे से बूत चला गया कई वार मैंने पूछा कि ये जो आप बोलते हैं इनका मतलब बताईए मुझे किसमे मतलब भी नहीं बताई 2003 में मैंने विपसना की क्योंकि विपसना का मैंने एक वीडियो बनाया वो देखने आप विपसना के बाद मेरी अंद्र भक्ती जाती रही फिर मैं धम को देखने लगा इस दम को देखे और विपसना में जाएं बाद में ये मीडिया का माध्ध में आ गया यूटूब आ गया, फेस्बुक आ गया तो मैंने इससे लोगों को जागरूप करना लोगों को सिखाना, लोगों को बताने काम आरम किया और अब तो बहुत भी आसान है आप एक वीडियो बना लेजी और वो पूरी दुनिया में चली जाती है जिसको देखनी है वो देख लेगा, जिसको नहीं देखनी है उसके तो सामने आप खूल के भी बैठ जाओगे वो नहीं देखेगा क्योंकि उसका मन उसमें है ही नहीं इसलिए धम को एक बार जरूर जाके देखें एही पस्षी को जैसे भगवान बुद्ध कहते थे तताकत बुद्ध कहते थे सिद्धत गोतम जो बुद्ध बनने के बाद कहते थे एही पस्षी को आओ और देखो धन्यवाद गच्छामे संघंशरनं गच्छामे